हेलो दोस्तों स्वागत है आप सब का अपने यूट्यूब चैनल मेडिकल हेल्प में जहां आप आते हैं मेडिकल की संपूर्ण जानकारी आज हम बात करेंगे तीन कॉमिनेशन मेडिसन से बनी किट की जो की वोमेंस में ज़्यादा यूज की जाती है यहो किट डिफ्रेंट डिफ्रेंट ब्रैंड से मार्केट में मौझूद है जिने आगे वीडियो में बताये जाएगा साथी साथ किट का यूज किट से होने वाले साइड इफेक्ट किस समय किट को यूज करना है किट में कौन-कौन सी मेडिसिन मौजूद है तथा किट से related other important जानकारी वीडियो में दी जाएगी तो आप बने रही है वीडियो में end तक पूरी जानकारी के लिए और अगर आप चैनल पर पहली बार जुने हैं तो मेडिकल तथा मेडिसिन से related ऐसे ही वीडियो हर रोज पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों वीडियो सुरू करते हैं किट में तीन तरो की मेडिसिन फ्लू कोनाजोल, अजित्रो माइसिन, स्केनिडाजोल मौजूद है जिसमें फ्लू कोनाजोल एक एंटी फंगल एजित्रो माइसिन एंटी बायोटिक्स वा स्केनिडाजोल भी एक एंटी बायोटिक्स है यह मेडिसिन अलग-अलग स्ट्रेंद जैसे फ्लूकनाजोल, डेट स्वैमजी, एजित्रोमाईसीन 1 गराम वा स्केनिडाजोल 1 गराम की स्ट्रेंद में मौजूद होती है इसमें जैसा की आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे सबसे उपर वाली टैबलेट फ्लूकनाजोल जो की डेट स्वैमजी में मौजूद है दूसरे नमबर पर एजित्रोमाईसीन जो की 1 गराम की स्ट्रेंद में मौजूद है वा लास्ट में स्कैनेडाजोल की दो टैबलेटें जो की 1 गराम में मौजूद है यह किट मार्केट में फैस्ट्री किट अजीनो किट जैसे नामों से अविलेवल है जिसका प्राइज ब्रैंड टो ब्रैंड अलग अलग हो सकता है वा इसके अलावा ही इसके अधर market में मौझूद हो सकते हैं अब mainly बात करते हैं इस kit के use के बारे में तो kit का use females में vaginal infection जो की fungi के दोरा, bacteria के दोरा या yeast के दोरा भी हो सकता है तो इस condition में vaginal में swelling, burning, itching देखी जा सकती है वही vaginal discharge के दोरान क्योंकि vaginal discharge एक normal process है परन्तु discharge के साथ bad smell, color change का होना, discharge quantity का ज़्यादा रहना, itching रहना, irritation होना, warning ये symptoms अगर देखे जाते हैं तो इन condition में इस kit का use किया जा सकता है वहीं mixed vaginal infection, candidasis और कई patient में UTI यानी urinary tract infection के दोरान भी इस kit का use कराया जा सकता है इसके अलावा gynecologist दोरा इसका use किसी other sexual disease में भी कराया जा सकता है kit को use करने के बाद side effect के रूप में vomiting, nausea, headache, constipation, diarrhea जैसे side effect देखे जा सकते हैं जो कि कुछ ही patient में होते हैं अब जानते हैं kit को कब और कैसे कैसे लेना होता है kit में मौझूद सबसे पहली tablet fluconazole की जिसे morning में नास्ते के बाद लिया जाता है kit में मौझूद दूसरी tablet agithromycin जिसे lunch के एक घंटे पहले लेना चाहिए तथा kit में आखरी tablet जो की quantity में दो रहती हैं उन्हें रात में भुजन के बाद लिया जाता है जो की इस कैनेडाजोल की होती है इस प्रकार इस kit को एक ही दिन में समाप करना होता है kit का use कितने दिनों तक करना है ये patient की condition के according तै किया जाता है pregnancy के दोरान वा breastfeeding के दोरान females दोरा इस kit का use नहीं क्या जाना चाहिए अब जानते हैं यह kit कैसे अपना कारे करती है kit में मौजूद fluconazol की tablet जो की एक anti-fungal है वो fungi की growth को रोखता है या उसे destroy कर देता है इस प्रकार fluconazol अपना effect सो करती है वहें kit में दो तरो के एंटिवैटिक्स अजित्रोमाइसीन वा इसकेनेडाजोल मौजूद है जो की bacteria की growth को रोखते हैं या उन्हें किल करते हैं जिससे infection रुक जाता है तो इस प्रकार ये kit अपना कारे करती है तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो अजीनो किट या fast 3 किट के बारे में अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक, कमेंट वाश शेयर जरूर करें और अगर आप चैनल पर पहली बार जुने हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें